नमस्कार स्वागत आपका इंडिया नियूस 28 में ये बात करते हैं मध्यप्रदेश की कोच खास खबरों की विदिशा में आग लगने से लाखो रुपे का नुकसान खबर मध्यप्रदेश के विदिशा के ग्यारसपूर तहसीई के ग्राम मानुरा में राम सिंग कुश्वाहा के मतान में शुक्रवार को आग लगने से लाखो रुपे का नुकसान हो गया साथ ही पास में बगीचे में आग लगने से अनार नारियल के पेड़ अम्रूट के पेड़ भी जल गए हैं वो ही औरने बिछाने के कपड़े एवं बरतन आदी ग्रहस्ती का सामान भी जल कर खाक हो गया है हालांकि आग लगने की खबर लगते ही खेट में लगे ट्यूग वेल के पानी सी तुरंट आग पर काबू पालिया गया है जैसे ही खबर ग्राम के पटवारी को लगी तो तुरंथ कोटवार एवं ग्राम के सहोगियों के साथ पहुँचे और आग पर काबू पालिया गया फिलहाल कोई जन्हानी नहीं हुई आपको बता दे कि वहाँ पर तीन गाय और बच्छरे उसी स्थान पर बंद थे लेकिन दिन की समय वल्चरने के लिए गय थे वरना बहुत बड़ा हादसा हो सकता था समवाद बता राकेश जैन की रिपोर्ट यह रामसींग कुसबाह जी हैं ग्राम मानरा और तैशिल ग्यारसपर के रहने वाले हैं और इनके मकान में जो है न पड़ोस में जो खेत था उसकी नर्वाई में आग लगी थी और उस नर्वाई की बज़े से यह काफी नुसकान हुआ है आप देख सकते हैं यहां पर भार पूरा ग्रस्ती का सामान जो रखा हुआ था यह पूरा अस्त व्यस्त पड़ा हुआ है यह उपर सो च्छत बगर यह पूरा जला हुआ पड़ा है पूरा काफी लोग इनकी मदद के लिए भी आये थे